इस दिन की एक अलग ही अहमियत होती है और चाहे इतने साल हमने बिता लिए फिर भी कुछ ना कुछ नर्वसनेस रहती है। कुछ ना कुछ जैसे कहते हैं ना बटरफ्लाइज इन द स्टमक हमेशा रहते हैं आज सुबह सुबह फॉर एग्जांपल और रात को भी ना शाम को ही लगता है कि कुछ कमी तो नहीं रह गई क्रॉस चेक करते हैं ये ठीक है कि नहीं है वो ठीक है कि नहीं है तो वो कुछ ना कुछ मतलब शायद बताता है कि हम इस दिन को कितना इंपॉर्टेंस देते हैं क्योंकि हमारे फाइनेंशियल कैलेंडर का सबसे बड़ा दिन है और इस बार तो ये दिन दो बार आना है।
I agree.
अभी आज और उसके बाद जब जुलाई में दोबारा बजट आएगा तो उसके लिए। खैर कितना इंपॉर्टेंट है मेरे ख्याल से बजट से ज़्यादा और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो रही हैं। कल रात को जो पेटीएम की न्यूज़ आई वो एक्चुअली थोड़ी मुझे दुख देने वाली लगी क्योंकि एक ऐसी कंपनी जिसने कोविड के टाइम पे टेक्निकली पूरा का पूरा इस देश को डिजिटाइज करने में सबसे अहम भूमिका निभाई उसके अगेंस्ट इतना बड़ा स्टेप आ गया। तो उससे थोड़ा सा कल मुझे एक दुख हो रहा था। ऑब्वियसली फेड का आउटकम आया उस पर नीरज जी बात करेंगे कुछ देर में उस पर भी हम का, काफ़ी चर्चा करेंगे। लेकिन सिर्फ़ बाज़ार का जहाँ तक फोकस है मेरे ख्याल से बाज़ार का फोकस मैं चार चीज़ों पर लेकर चल रहा हूँ। बाज़ार और बजट की जहाँ तक बात है सबसे इंपॉर्टेंट है Taxes. देखिए मार्केट को बिल्कुल पसंद नहीं कि आप Taxes में हल्की से भी टिंकरिंग करें। इनफैक्ट लास्ट दो तीन साल तो बाज़ार सिर्फ़ इसलिए चल गया था क्योंकि tax नहीं बढ़े थे इसके लिए मतलब वो वो कैपिटल गेन्स tax खास तौर से। इसमें कोई बदलाव नहीं होना चाहिए ये सबसे इंपॉर्टेंट है। वैसे मार्केट मेंटली प्रिपेयर्ड है कि शायद और शायद कि अब जब ये मोदी 3.0 गवर्नमेंट जब वापस आएगी उसके बाद शायद इस पर आगे टिंकरिंग होगी लेकिन इस बार खैर इंटरिम है तो कुछ खास चीज़ होनी नहीं चाहिए। अगर कुछ राहत मिल जाए टैक्स पेयर्स को तो वो बहुत बड़ी एक पॉजिटिव होगी। आई थिंक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मार्केट फोकस करती है वो होता है फिस्कल डिसिप्लिन। वो सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सरकार जो है काफ़ी फोकस रही है फिस्कल डिसिप्लिन पर और चाहे जितनी भी टेम्पटेशंस रही हों बिल्कुल उसके अगेंस्ट उन्होंने काम नहीं किया। उसका सबसे बड़ा एग्जांपल है पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस। कितनी बार न्यूज़ रिपोर्ट आई थी कि पाँच से दस रुपये पेट्रोल प्राइसेस कम होंगे, बिल्कुल भी नहीं हुआ, हल्का सा भी। तो उस चीज़ में गवर्नमेंट बहुत क्लियर रही है और ये मेरे ख्याल से कंटिन्यू करेगा। कैपेक्स, आई थिंक कैपेक्स सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। पिछले साल कैपेक्स में गवर्नमेंट ने तैंतीस परसेंट की इंक्रीमेंट की थी। इस साल जो इकोनॉमिक्स का सर्वे है वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि दस परसेंट ही होगा। वो ऑब्वियसली बेस बढ़ा है तो इसके लिए, लेकिन वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि वही आपने स्टॉक मार्केट में देखा है कैपेक्स से रिलेटेड जितने भी सेक्टर्स हैं वहाँ पर शानदार ग्रोथ रही है। और उसके अलावा डाइवेस्टमेंट, डाइवेस्टमेंट पर सरकार काफ़ी थोड़ी सी ढीली रही है। Technically it worked out for them क्योंकि अगर बेच दिया होता तो उसके बाद जो पीएसयू की रैली हुई है उसमें लगता है कि हमने जल्दी बेच दिया। तो अब एटलीस्ट कम से कम स्टॉक प्राइसेस जो रीरेट हुए हैं मुझे लग रहा है कि इस बार शायद थोड़ा सा डाइवेस्टमेंट पर फोकस रहेगा। वैसे एक चीज़ है, मैं हमेशा जब भी मार्केट की बात करता हूँ एक पोजिशनिंग हमेशा मैं डिस्कस करता हूँ कि मार्केट की पोजिशनिंग कैसी है बजट में जाते वक्त।
निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों इस समय मिडिल ऑफ द रेंज में है और सबसे खास बात जो रही है पिछले कुछ दिनों में कि 200 डे मूविंग एवरेज को बैंक निफ्टी सक्सेसफुली डिफेंड कर रहा है। वो इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका सबसे बड़ा इंडेक्स है ये और mid cap index record high पर है। ये एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है। और इस बार जो डाइवर्जेंस रही है वो budget से रिलेटेड नहीं है एक्चुअली, क्योंकि जो दो स्टॉक सबसे इंपॉर्टेंट रहे हैं रिलायंस और एचडीएफसी बैंक, उनका budget से कोई लेना देना नहीं है। रिलायंस इस साल 10 परसेंट ऊपर है, एचडीएफसी बैंक चौदह परसेंट नीचे। लास्ट के दो तीन पॉइंटर्स, फेब्रुअरी नॉर्मली एक काफ़ी ट्रेंडिंग मंथ रहता है, मतलब हमने देखा ही था कि जनवरी की वॉलेटिलिटी के बाद फेब्रुअरी में मार्केट एक ट्रेंड बनाता है। और अगर budget में अच्छी चीज़ें आ गई मेरे ख्याल से तो मार्केट पोजीशन इस हिसाब से कि यहाँ से रैली हो सकती है मेरे ख्याल से। और ऑब्वियसली फेड के डिसीजन पर भी हम रिएक्ट करेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है। budget से पहले बाजार कैसा रहता है ये इंपॉर्टेंट होता है। नॉर्मली budget से पहले सात दिन पहले तक 0.5 परसेंट निफ्टी ऊपर रहता है और budget के बाद तीन परसेंट चलता है। इस बार भी अगर आप देखें हमारा एक पिंग पोंग का गेम हुआ, 400 ऊपर 200 डाउन, कल फिर 200 ऊपर, आज फिर एक लग रहा है कि शायद एक हल्का सा गैप डाउन हो जाए। आ, कुछ एबरेशंस रहे हैं। 2020 में निफ्टी थ्री पॉइंट एट परसेंट डाउन था budget में जाते वक्त, तो budget के बाद 3.2 परसेंट की रैली आई। 2022 में 1.7 परसेंट ऊपर था, तो उसके बाद budget के बाद 0.6 परसेंट की डिक्लाइन आई। और जब budget से पहले गिरता है, 2023 में budget से पहले गिरा था बाजार, तो budget के बाद चला था। तो इसके लिए ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है मेरे ख्याल से। अनलेस कोई शॉकर आ जाए, मार्केट चलने को तैयार है, ये मेरा बेस केस है।
मार्केट चलने को तैयार है। कुछ इंपॉर्टेंट ब्यूटीफुली पॉइंट्स हाईलाइट करते हुए, खास तौर पे केपेक्स पे स्पेंड जो लगातार बाजार को पसंद आ रहा है। जहां तक फिस्कल डेफिसिट, फिस्कल कंसोलिडेशन की बात है, 5.9 के टारगेट्स अचीव होते हुए शायद नजर आए और अगले साल के लिए 5.3, 5.4 परसेंट के आसपास फिस्कल डेफिसिट का नंबर पेग हो सकता है। और एक चीज ध्यान रखिएगा, अब हम खड़े आम चुनाव से पहले, बाजार देखेगा किस हद तक पॉपुलिज्म का तड़का होगा। अब उसको कह लीजिए वो, क्योंकि रूरल स्पेंडिंग इनहेंस करने की तैयारी हो रही है, उसे पॉपुलिज्म कह लीजिए या फिर need of the hour actually, उस पर हम लोग आगे डिटेल में बातचीत कर लेंगे। लेकिन ये सब कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं।